आबरा गिली गिली छू। One two and three. Oh my god guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं रबर बैंड और रिंग के साथ में होने वाला एक काफी कमाल का मैजिक, जिसे सीखना है काफी ज्यादा आसान। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा बिना स्किप किए तो आप लोग भी आसानी से एक मैजिशियन की तरह इस मैजिक को कर पाएंगे। तो चलिए गाइस, जल्दी से इस मैजिक को पहले मैं आपको करके दिखाता हूं स्टेप बाय स्टेप, और फिर आपको स्टेप बाय स्टेप इस मैजिक को सिखाऊंगा भी, इसलिए वीडियो को छोड़ के कहीं मत जाना। तो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो कि इस मैजिक को करने के लिए मेरे पास एक सिंपल सी रिंग और एक सिंपल सा ग्रीन कलर का रबर बैंड है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, इन दोनों के अंदर किसी भी टाइप की कोई ट्रिक नहीं है, ये कोई मैजिक प्रोडक्ट्स नहीं है। अगर आपके पास भी एक रबर बैंड और रिंग है तो आप भी इस मैजिक को आसानी से कर सकते हो। हो सकता है कि ट्यूटोरियल वाले पार्ट को आपको दो से तीन बार देखना पड़े, इसके बाद आप इसे आसानी से कर पाओगे मैजिक को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले इस मैजिक मैं आपको करके दिखाता हूँ, बाद में बताऊंगा सीक्रेट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इस रबर बैंड को कुछ इस तरीके से अपने लेफ्ट हैंड के इंडेक्स फिंगर और थंब के अंदर इस तरीके से डाल लेता हूं, देख सकते हो। अब इसके बाद गाइस, इस रिंग को मैं कुछ इस तरीके से यहां पे पकड़ता हूं, देख सकते हो। सिंपली मैंने पकड़ लिया है और यहां पे मैं क्या करने वाला हूं, इस रिंग को डालने वाला हूं इस रबर बैंड के अंदर आपकी आंखों के सामने, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। One two and three. Oh my god guys, देख सकते हो कि यहां पे जो हमारी रिंग थी वो रबर बैंड के अंदर यहां पे जा चुकी है। आप देख सकते हो, नजदीक से दिखा दूं, ये देखिए जो हमारी रिंग थी वो रबर बैंड के अंदर यहां पे जा चुकी है। तो गाइज, अब इसे मैं बाहर निकालने वाला हूं आपकी आंखों के सामने। अब यानी अगर मैं इसे जोर से खींचूं तो क्या होने वाला है, पहले आप नीचे कमेंट्स में बताइए, फिर मैं इस मैजिक को आगे करूंगा, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूं, वन टू एंड थ्री, ठीक है। आपने हो सकता है कमेंट टाइप कर, कर दिया होगा। तो चलिए इसे मैं निकाल के आपको दिखाता हूं। तो आपने क्या टाइप किया है कि रबर बैंड टूट जाएगा या फिर ये रिंग बिना तोड़े रबर बैंड को बाहर आ जाएगी, ठीक है। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूं। आबरा गिली गिली छू। One two and three. Oh my god guys, देख सकते हो किसी भी टाइप का कोई कट वगैरह इस रिंग के अंदर नहीं है। सिंपल सी ये रिंग है, लेकिन इसके बाद भी हमारा जो रबर बैंड था बिल्कुल जैसे थे वैसा ही है, यानी ये कहीं से कटा फटा या टूटा फूटा नहीं है। तो इस मैजिक को कैसे किया जाता है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूं। वीडियो में एंड तक बने रहिए, लेकिन नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर से बताइए कि आज की ये रबर बैंड मैजिक ट्रिक आपको कैसी लगी। तो गाइस, इस मैजिक के पीछे का सीक्रेट है काफी सिंपल। अगर आपके पास भी एक रबर बैंड और एक सिंपल सी रिंग है तो आप भी आसानी से इस मैजिक को कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो चलिए आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं कि इस मैजिक को किया कैसे जाता है। तो गाइस, आपको करना क्या है, एक सिंपल सा रबर बैंड लेना है और इसे डालना है अपने इंडेक्स फिंगर और थंब के अंदर कुछ इस तरीके से। अगर आप राइट ही हैं तो आपको अपने लेफ्ट हैंड में डालना है, और अगर आप लेफ्ट ही हैं तो आपको राइट हैंड में अपने इस Rubber Band को डालना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट ही हूँ तो मैंने अपने लेफ्ट हैंड में यहाँ पे Rubber Band को डाला हुआ है। अब आपको करना क्या है, सिंपली अंगूठी को कुछ इस तरीके से यहाँ पे पकड़ना है, ठीक है। देख सकते हो मैंने कैसे पकड़ा सेंटर में। अब इसके बाद मैं जब काउंट करता हूं वन टू एंड थ्री, थ्री के काउंट पे होता क्या है वो मैं आपको स्लो मोशन में दिखाऊंगा। अगर फास्ट मूव मैं करूंगा तो आपको फिर से समझ में नहीं आएगा कि क्या हुआ, ठीक है। तो इसलिए मैं स्लो करके दिखाऊंगा, आप उसे अच्छे से पकड़ना, थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे तो आप आसानी से इस मैजिक को परफॉर्म कर सकते हो। तो गाइज मैं आपको स्लो मोशन में दिखा देता हूं कि हुआ क्या था, ठीक है। वन टू एंड थ्री। तो कुछ इस तरीके से गाइस ये जो Rubber Band है ऐसा लगता है कि रिंग के अंदर जा चुका है, लेकिन आप देख सकते हो कि रिंग के बाहर ही Rubber Band, लेकिन यहाँ पे जो होल्डिंग पोजीशन है मेरी रिंग की और Rubber Band को लगाने का जो तरीका है उससे ऊपर से ऐसा लग रहा है कि ये जो Rubber Band है रिंग के अंदर ही है, यानी रिंग Rubber Band के अंदर है, ठीक है। अगर आप इसे ऐसे खींचोगे तो ऐसा लगता है कि सच में जो Rubber Band के अंदर रिंग यहाँ पे जा चुकी है, ठीक है। अब इसे जब हमें बाहर लाना होता है तो कैसे करना है, अब आपको एक बार ऐसे भी दिखा देना है, देखिए कुछ इस तरीके से, तो लोगों को बिल्कुल बिलीव हो जाएगा कि Rubber Band के अंदर यहाँ पे रिंग जा चुकी है। और जब आप इसे ऐसे खींचोगे तो आप देख सकते हो कि Rubber Band ऑलरेडी बाहर है। तो हम क्या करते हैं, धीरे से इसको घुमा देते हैं बस, ठीक है, खींचते हैं और घुमा देते हैं। जैसे घुमाते हैं Rubber Band बाहर आ जाता है रिंग के। तो गाइस ये मैजिक आपको कैसा लगा है प्लीज नीचे कमेंट्स में जरूर बताइए। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार फिर से देखिए, आपको जरूर से समझ में आ जाएगा।